हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सरकारी रिजल्ट अड़ा दोस्तों UPSC द्वारा NDA Second 2021 का एप्लिकेशन फॉर्म जारी कर दिया गया है इस वीडियो में इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी यह एप्लिकेशन फॉर्म आपका 9 जून को जारी किया गया है और फॉर्म बनने की लाज़ डेट जो है 39 जून 2021 से आप इससे पहले एप्लिकेशन फॉर्म जरूर भर दें इसमें टोटल 400 वेकेंसी है और अगर कोर्स की बात करें तो इसमें नेशनल डिफेंस अकेडमी कोर्स है जिसमें आर्मी के लिए 208 वेकेंसी है नेवी के लिए 42 वेकेंसी है और एरफोर्स के लिए 120 वेकेंसी है जिसमें 28 वेकंसी आपकी ground duty के लिए है इसके लावन Neville Academy 10 plus 2 cadet entry scheme में total 30 वेकंसी है इस तरह total 400 वेकंसी है अगर education qualification की बात करें तो army wing of NDA के लिए candidate को 12 पास होना चाहिए वहीं पर air force और naval wing NDA NA के लिए 12 पास होना चाहिए और 12 में आपके पास physics और mathematics होनी चाहिए application fees की बात करें तो unreserve और OBC को 100 रुपय application fees जमा करनी होगी वहीं पर SAST को कोई भी application fees नहीं जमा करनी होगी तो जो लोग form भनना चाहते हैं 29 जून से पहले application form भर दें मैंने link इसका वीडियो के description में दे दिया इसके साथ ही unacademy द्वारा UPSC civil service exams की तयारी करने वालों के लिए unacademy civil service championship इस्टार्ट की जा रही है जो की इंडिया का largest scholarship test है ये test आपका 13 जून को सुबह 10 बचे इस्टार्ट किया जाएगा इसमें top 50 rankers को UPSC civil service mentors की guidance ब्रॉइट कराई जाएगी आप इसमें free में enroll कर सकते हैं आपका test जो है पूरी तरह से live होगा और इसमें लगबग 3 करोण तक की scholarship दी जाएगी तो जो लोग apply करना चाहते हैं मैंने link video के description में दे दिया है और comment में pin कर दिया है आप उस link पर click करके इस test में participate कर सकते हैं और scholarship और price जीश सकते हैं इसके साथ ही अगर इससे related कोई सवाल है तो आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं ये video देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद